वेलकम टो इशानी वीडियो स्कुंडली भागे और कुमकुम भागे का एक प्रोमो रिलीस किया गया है जिन में दिखाया गया है कि नई शुरुआत होने वाली है लेकिन एक ख़बर ऐसी पता चली है जिसको सुनकर आप चौक जाने वाले हैं और साथी साथ प्रोमो में क्या दिखाया गया है उसके बारे में आपको डीटेल बताएंगे और आने वाले एपिसोड में यानि यहां पर एक ऐसा खुलासा हुआ है जिसको सुनकर आप खुश भी होने वाले हैं और थोड़ा बहुत आपको यहां पर नाराजगी भी होगी लेकिन क्यों चली उसके बारे में आपको बताते हैं लेकिन उससे पहले आप सब एक लाइक जरू कर दीजीगा क्योंकि हम आपके लिए काफी जाद मैनत करके ऐसी रियल और इंट्रस्टिंग अपडेट लाते रहते हैं आप एक लाइक करेंगे हमें अप्रिसेशिन मिलेगी और हम आपको ऐसी ही रियल और इंट्रस्टिंग अपडेट प्रोइट कराते रहेंगे तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं प्रोमो के बारे में प्रोमो रिलीस तो हुआ, प्रोमो के अंदर वही जो हमने आपको बहुत पहले बता दिया था वही हुआ है यानि कि यहाँ पर करन और प्रीता दोनों साथ में आते हैं लेकिन एक बात आप सब के सामने हम बताने वाले हैं, जो कि आप सब को सुनकर खुशी भी होगी, अब महा एपिसोड आने वाले हैं, यानि यहां पर कई सारे शोज के महा एपिसोड दिखाये जाएंगे, जिसके अंदर स्टोरी में तुरंत इतना बड़ा बदलाव दिखाये को मिलेगी, इसके confirmation हमें मिल चुकी है, और आपको रात के 8 बजे के बाद में आप अपने ZTV शोज दुबारा देख सकते हैं, तो आपको 6 से 12 जुलाई तक lockdown के special episodes देखने को मिलेंगे, जो कि आप ZTV और Z5 पर 8 बजे के बाद में देख सकते हैं, और Z5 पर कभी भी episode देख सकत अब बात करते हैं, में यहाँ पर अब कहानी की, अब यहाँ पर जो नए कल की नए शुरुआत आ रहा है, वो 13 जुलाई से देखने को मिलेगा, यानि सेट पर जाकर शूट करने का process फिर से शुरू कर दिया जाएगा, लेकिन shocking खबर क्या है, चलिए उसके बारे में बात कर लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया वीडियो को, तो लाइक जरू कर दिजेगा, अब बात करते हैं कि आखिर में shocking खबर क्या है, आप सबको तो पता ही होगा, Colors TV, Star Plus और Star भारत और बाकी दूसरे ऐसे चैनल से जिन्हों ने फैसला लिया है कि उनक अब भी तरह से उनके जो नए शोज आने वाले हैं और जो शोज चल रहे हैं, उनके अंदर मेजर चेंज इसला के नए स्टोरी के साथ में शुरूआत की जाएगी, अगर आपको इसकी डीटेल वीडियो चाहिए तो कमेंट करके जरू बताना और एक लाइक जरू कर दिजे